Hello everyone, Sakshi here. I welcome you all on Mehnti Bachay. So आज के लेक्चर में हम CENTRAL PROCESSING UNIT के बारे में पढ़ेंगे। ये भी कंप्यूटर फंडामेंटल्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जितने भी एग्ज़ाम्स कंडक्ट होते हैं उन सब में सीपीयू के ऊपर क्वेश्चन आता ही आता है। सो, आपने आने वाले टाइम में जो भी एग्ज़ाम्स देने हैं आप उनमें भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इस टॉपिक से क्वेश्चंस आ सकते हैं। आज हम इस टॉपिक को बहुत ही लेमैन टर्म्स में समझेंगे ताकि कुछ भी आपको रट्टा लगाने की ज़रूरत ना पड़े, आपको एज it is ही चीज़ें समझ आ जाएं। ओके, सो जो भी स्टूडेंट्स नए हैं मेरे चैनल पे उनके लिए मैं बताना चाहती हूँ, मेरे चैनल पे आपको मॉडर्न हिस्ट्री, पॉलिटी, इसके अलावा United Nations, English, reasoning, current affairs, इन सब पे वीडियोस मिल जाएंगी। सो उनको ज़रूर देखें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलती रहें। सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया आज का टॉपिक है CPU, that is central processing unit. इसको हम सबसे पहले समझते हैं लेमैन टर्म्स में, ओके, ताकि आपको हमेशा याद रहे। अब जो हमारी बॉडी है, ओके, उसको रेगुलेट करने का काम कौन करता है? हमारा ब्रेन। सिमिलरली कंप्यूटर है, कंप्यूटर को रेगुलेट करने का काम कौन करता है? सीपीयू। ओके, सीपीयू जिसको हम CENTRAL PROCESSING UNIT भी बोलते हैं। सो हम ये बोल सकते हैं ना कि जो सीपीयू है वो क्या है? कंप्यूटर का ब्रेन। ओके, अब हम ब्रेन पे वापस आते हैं। हम कुछ भी सोचते हैं, हमने क्या एक्टिविटीज़ करनी है, ठीक है, वो सब काम कहाँ पे होता है? हमारे ब्रेन में। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स के साथ मैं आपको पढ़ाऊंगी। ओके, सबसे पहले जो भी हमारी मेमोरीज़ हैं या हमारी यादें हैं, अच्छी बुरी, ओके, इसके अलावा हम जो भी चीज़ें याद करते हैं, जैसे हम प्रिपरेशन करते हैं एग्ज़ाम्स की, ओके, जो भी हम इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं बुक्स में से, ऑनलाइन सोर्सेज में से, वो सब कहाँ पे स्टोर होता है? हमारे ब्रेन में। मीन्स जो ब्रेन है वो स्टोरेज का काम भी कर रहा है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, अब हमारी बॉडी में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हैं जिनके ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं है, जैसे हम सांस ले रहे हैं, हमारा हार्ट काम कर रहा है, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम काम कर रहा है अपना, ओके, वो सब क्या है, उस, उस पर हमारा तो कोई कंट्रोल नहीं है, बट वो सब प्रोसेसेस हो रही हैं, वो उनको कोऑर्डिनेट कौन कर रहा है? हमारा ब्रेन। ओके, ब्रेन का काम क्या होता है? हमारे कोई भी बॉडी ऑर्गन को मैसेज पहुंचाना सिचुएशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। सो हम ये बोल सकते हैं ना कि जो हमारा ब्रेन है वो हमारी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को कनेक्ट करने का काम भी कर रहा है। ओके, सो कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है? ब्रेन। ओके, जो बायो, जिन्होंने बायोलॉजी में पढ़ा होगा उन्होंने, उनको पता होगा कि कुछ मोटर नर्व्स होती हैं, सेंसरी नर्व्स होती हैं, उनका काम क्या होता है? ब्रेन के मैसेज को अलग-अलग बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाना। ओके, उसके अलावा अब हम थर्ड चीज़ सोचते हैं, ठीक है, या फिर सपोज करो आपका हाथ किसी गर्म चीज़ के ऊपर लग गया, तो आप क्या करोगे? आप इमीडिएटली अपना हाथ उठा लोगे ना, ऐसे तो नहीं है कि नहीं अच्छा लग रहा है, ठीक है, मीन्स उठा लोगे। वो क्यों हो रहा है उसको अगर हम बायो के टर्म्स में बोले उसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। बट अगर हम उसको थोड़ा सा उसके ब्लॉक डायग्राम से समझें तो क्या होगा, हमारी बॉडी में इनपुट गया, मीन्स हमारे हैंड पे इनपुट क्या हुआ, हीट। ओके, हीट इनपुट हुई, गई हमारी बॉडी के अंदर। उसके बाद हमारे ब्रेन में कुछ प्रोसेसेस हुई, हमारे ब्रेन को लगा कि अगर हाथ ज़्यादा देर तक उस हीट के ऊपर रहेगा तो जल जाएगा। ओके, सो इमीडिएटली ब्रेन ने क्या किया, ब्रेन ने रिस्पॉन्ड किया, हाथ तक मैसेज पहुंचाया कि उठ जा। ओके, सो ये क्या हुआ, आउटपुट, हमने हाथ को साइड कर लिया। ओके, मीन्स ये तो एक जस्ट छोटी सी एग्जांपल थी आपको समझाने के लिए, आई होप आपको समझ आ गया हो। ओके, मतलब क्या है, जो हमारा ब्रेन है, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनको सब, जो चाहे वो रिफ्लेक्स एक्शंस हों, चाहे वो ऐसी एक्टिविटीज़ हों जो हम सोच के कर रहे हैं, उन सबको भी कोऑर्डिनेट करने का काम कौन कर रहा है, ब्रेन। ओके, अब हम वापस आते हैं सीपीयू पे। जो सीपीयू है ना, बेसिकली उसमें भी थ्री कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट की अगर हम बात करें वो है ALU, that is arithmetic logic unit. Okay, इसका काम क्या होता है, जितने भी कैलकुलेशंस हैं, डिवीजन करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, ओके, वो सब कौन करता है, एएलयू। उसके बाद सेकेंड जो मेन कंपोनेंट होता है सीपीयू का वो है CU, that is control unit. Okay, अब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ने प्लस करना है, माइनस करना है, जो भी करना है वो कौन बताएगा, CU, that is control unit. Okay, जो भी हमारे इनपुट डिवाइसेस हैं, आउटपुट डिवाइसेस हैं, उनको आपस में सीपीयू के साथ कैसे कनेक्ट करना है वो भी कौन काम करता है, CU, that is control unit. Okay, उसके अलावा थर्ड सीपीयू में जो हमारा कंपोनेंट है वो है memory. Okay, memory basically registers के साथ बनी होती है। ओके, सो थर्ड कंपोनेंट है मेमोरी। अब इसको ब्रेन से भी इंटरकनेक्ट कर सकते हैं। ओके, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उसको आप एएलयू से याद रख सकते हैं। उसके अलावा जो भी हमारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने का काम ब्रेन करता है, वैसे ही सीपीयू में एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने का काम कौन कर रहा है, सीयू। उसके अलावा ब्रेन में भी मेमोरीज वगैरह स्टोर होती हैं, स्टोरेज होती है। सिमिलरली सीपीयू में भी स्टोरेज होती है मेमोरी में। ओके, सो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं। सो हम फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है C in CPU denotes. C का मतलब क्या है सीपीयू में? सो सी का मतलब है central processing unit. So C means B, that is central.
उसके बाद नेक्स्ट है CPU stands for. CPU का मतलब क्या है? CENTRAL PROCESSING UNIT. I hope अब तो आपको याद हो गया होगा, इतनी बार बोल दिया मैंने। Okay, so CPU means central processing unit. Next है internal memory in a CPU is nothing. जो इंटरनल मेमोरी है सीपीयू में, मैंने बताया ना सीपीयू में बेसिकली हमारे थ्री कंपोनेंट्स है, control unit, arithmetic and logic unit and third is memory unit. जो मेमोरी है वो बेसिकली क्या चीज़ है? वो रजिस्टर्स का सेट है। ओके, जो रजिस्टर्स होते हैं बेसिकली इनमें जो डेटा है वो स्टोर हो जाता है। ओके, सो इनके कॉम्बिनेशन को ही हम मेमोरी बोलते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a part of CPU. CPU का कौन सा पार्ट है इनमें से? Printer, keyboard, mouse, arithmetic and logic unit. So D is the answer, arithmetic and logic unit. जो बाकी के हैं वो क्या है? Input output devices. Okay, so next है, अब इनमें आपको हो सकता है ये कंफ्यूजन हो रही हो कि इनपुट डिवाइसेस कौन से हैं और आउटपुट डिवाइसेस कौन से हैं। याद रखना जो भी इनपुट डिवाइसेस होते हैं वो कौन से डिवाइसेस होते हैं जिनसे हम कोई इंफॉर्मेशन फीड कर सकते हैं, like keyboard, mouse. Okay, output devices कौन से होते हैं जहाँ पे हमें रिजल्ट शो होता है, जैसे मॉनिटर हो गया, ओके, उसके अलावा प्रिंटर हो गया, तो वो सब कौन से हो गए हमारे आउटपुट डिवाइसेस। ओके, सो इसमें से जो कीबोर्ड है और माउस है वो इनपुट डिवाइसेस हैं और जो प्रिंटर है वो आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the central processing unit in a computer consist of. इसमें क्या क्या चीज़ है? Input output processing, control unit, primary storage, secondary storage, control unit, arithmetic logic unit, registers या नन ऑफ द अबव। अभी मैंने बताया इसमें क्या क्या है, सीयू, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और रजिस्टर्स। रजिस्टर्स क्या हो गए? Memory. Okay, so next question है control unit of a digital computer is often called. जो कंट्रोल यूनिट होता है डिजिटल कंप्यूटर का उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं B, that is nerve centre. Okay, मैंने बताया ना ब्रेन से नर्व्स जाती हैं मैसेज लेके। ओके, जैसे मोटर नर्व्स होगी, सेंसरी नर्व्स होगी, वैसे ही जो सीयू है सी, सीपीयू में वो क्या करता है? एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करने का काम करता है, डिफरेंट डिफरेंट इनपुट आउटपुट जो डिवाइसेज हैं उन सबको इंटरकनेक्ट करने का काम करता है। सो नर्व सेंटर ऐसे याद रख सकते हो आप। नेक्स्ट है a group of bits that tells the computer to perform a specific operation is known as. वो ग्रुप ऑफ बिट्स जो कि कंप्यूटर को बताती हैं कि आपने कौन सा स्पेसिफिक ऑपरेशन करना है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलेंगे instruction code. Okay, so A is the answer. So next question है the communication line between memory and peripherals is called. देखो अब हमने पढ़ा कि जो कंप्यूटर है उसमें सीपीयू है, मेन मेमोरी है, कुछ इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं। अब इन सबका आपस में कनेक्शन कैसे होता है? वो होता है through buses. Okay, different different buses होती हैं, डाटा बस होगी, एड्रेस बस होगी। ओके, अब देखो इसको हमने याद कैसे रखना है। सपोज करो हमारा कोई सर्किट है, उस सर्किट में बल्ब है, ओके, कुछ स्विचेस हैं, ठीक है। अब इस सर्किट को जो आपस में जो भी डिवाइसेस हैं इस सर्किट के अंदर, उसको कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है? वायर्स। सिमिलरली आप इसको भी अलग-अलग डिवाइसेस मान के चलो या कंपोनेंट्स मान के चलो, इनको कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है? जैसे यहाँ पे वायर काम कर रही है सर्किट में, सिमिलरली जो कम्युनिकेशन लाइन है मेमोरी और पेरिफेरल्स के बीच में, वो क्या होता है? बस। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बस है, इसकी हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स आपस में कनेक्ट हो रखे हैं। ओके, सो नेक्स्ट है CPU can directly understand this language. जो सीपीयू है वो कौन सी लैंग्वेज समझता है? वो समझता है C, that is machine language. First video में भी मैंने आपको बताया था जो मशीन लैंग्वेज होती है वो बेसिकली 0 1 की फॉर्म में होती है। ओके, नेक्स्ट है which computer memory is used for storing programs and data currently being processed by CPU. कहता है ऐसा कौन सा कंप्यूटर मेमोरी है जो कि जिसको यूज़ किया जाता है प्रोग्राम्स और डेटा को स्टोर करने के लिए, ठीक है, जो भी प्रोसेस कर रहा है सीपीयू। ओके, सो उस, उसमें हम क्या यूज़ करेंगे? B, that is internal memory. ठीक है, इंटरनल मेमोरी का यूज़ होता है जो भी प्रोग्राम्स वगैरह सीपीयू रन कर रहा है उसको एट ए टाइम कौन स्टोर करता है? Internal memory. Okay, next है the central processing unit is an example of. जो CENTRAL PROCESSING UNIT है वो बेसिकली एग्जाम्पल किस चीज़ का है? वो एग्जाम्पल है हार्डवेयर का, सॉफ्टवेयर नहीं है कोई, ये हार्डवेयर है। ठीक है, इसमें बेसिकली आईसीज यूज़ होते हैं या माइक्रो प्रोसेसर बोल सकते हो, उसकी, उसको यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है arithmetic logic unit and control sections have special purpose locations called. कहता है जो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है और कंट्रोल सेक्शंस हैं उनके कुछ स्पेशल पर्पस लोकेशंस होते हैं, उसको हम बोलते क्या है? उसको हम बोलते हैं A, that is registers. Okay, next brain of the computer is known by. Brain किसको बोलते हैं? मैंने पहले ही बताया था, ये है C, that is central processing unit. So next question है this component is required to process data into information and consist of integral circuits. ठीक है, मैंने बताया था डाटा क्या हो गया, जो भी रॉ फॉर्म में हमारे पास फिगर्स हैं और अगर वो फिगर्स हमारे लिए यूजफुल हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं? इंफॉर्मेशन। ठीक है, वो कंपोनेंट जो कि हमें चाहिए होता है ताकि हम अपने डाटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर सकें, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं C, that is CPU. So next question है ALU। ALU का मतलब क्या है? Arithmetic logic unit. Okay, अब इसमें ALU ठीक है, इसमें अर्थमेटिक और लॉजिक वर्ड अलग अलग है। अर्थमेटिक का मतलब क्या हो गया, जैसे सब्ट्रैक्शन करना, एडिशन करना, डिवीजन करना या फिर मल्टीप्लिकेशन। अब लॉजिक का क्या मतलब है? लॉजिक का मतलब होता है जैसे गेट्स, हमारे पास एक और गेट होता है, एंड गेट होता है, ओके, नैंड गेट होता है, ऐसे अलग अलग गेट्स होते हैं। ओके, सो उसको हम बोलते हैं logic operations. Okay, so next है pick the one that is used for logical operations और comparison such as less than, equal to, greater than. कहाँ पे करते हैं ये सब चीज़ें? हम ये करते हैं ए, दैट इज ए एल यू में, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में। Okay, so next question is CPU consist of control unit, memory unit and microprocessor, arithmetic logic unit, ROM और रैम। इसका आंसर क्या आएगा? बी। ओके, ये है सीपीयू, इसमें कंट्रोल यूनिट है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है, मेमोरी यूनिट है। बार बार क्वेश्चन सेम है बट उनको थोड़ी सी फॉर्म अलग करके दे रखा है। ओके, नेक्स्ट है a dash device is a device that provides information which is sent to CPU. अब यहाँ पे ना एक और चीज़ मैं आपको समझाती हूँ, ठीक है। सपोज करो हमारे पास कोई इनपुट डिवाइस है, उसके अलावा सीपीयू है, CENTRAL PROCESSING UNIT, और हमारे पास एक आउटपुट डिवाइस है। ओके, इनपुट डिवाइस हम मान लेते हैं हमारे पास कीबोर्ड है और आउटपुट डिवाइस है हमारे पास मॉनिटर। ओके, या आप स्क्रीन बोल लो जहाँ पे आपको आउटपुट नज़र आएगा। अब क्या किया, हमारे पास कंप्यूटर है या लैपटॉप है। अब हमने किया क्या, हमने कीबोर्ड से सपोज कोई भी लेटर प्रेस किया, सपोज हमने एस प्रेस किया। ओके, हमने एस प्रेस किया क्योंकि हमें ये लैंग्वेज पता है, बट जो कंप्यूटर है उसको तो मशीन लैंग्वेज पता है, वो एस को कन्वर्ट कर देगा कुछ बाइनरी डिजिट्स की फॉर्म में। ओके, ऐसे कुछ बाइनरी डिजिट की फॉर्म में मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। अब जो ये मशीन लैंग्वेज है ये किसके पास जाएगी? सीपीयू के पास। वहाँ पे प्रोसेसिंग होगी। ओके, वहाँ पे प्रोसेसिंग क्या होगी कि कीबोर्ड से इनपुट आया है एस और उसको हमने मॉनिटर पे शो करना है। ओके, सो प्रोसेसिंग हुई सारी सीपीयू में और फाइनली जो हमारा रिजल्ट है वो कहाँ पे शो होगा? मॉनिटर पे। ओके, सो इस क्वेश्चन में उसने क्या पूछा है, a dash is a any device that provides information which is sent to CPU. ऐसा कौन सा डिवाइस है जो कि इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो कि सीपीयू को जाती है इंफॉर्मेशन? कौन सा डिवाइस हुआ वो? A, that is input. Okay, so आज के लेक्चर में इतना ही। आज हमने सीपीयू के बेसिक्स डिस्कस किए। ओके, आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी सीपीयू को अब नहीं भूलोगे, कोई भी क्वेश्चन आ जाए इसके ऊपर आप अटेम्प्ट कराओगे। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.